Channel S M S share market stock का। सो गाइस इस वीडियो में बात करेंगे EK energy services limited. तो गाइस कुछ टाइम पहले एक वीडियो मैंने शेयर की थी एंड ऑफ कोर्स उसमें वॉइस की प्रॉब्लम की वजह से मेरे को दोबारा ये वीडियो जो कि बनानी पड़ी। एंड अभी एट प्रेजेंट जो है क्या सिचुएशन है EKI Energy में एंड इस लेवल के बाद जो है कहाँ तक ये जा सकता है, क्या एक बेहतरीन लेवल आपके पास जो कि मौजूद है खरीदने के लिए। तो गाइस पूरा डिस्कशन इस वीडियो के तो करेंगे। सो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, तो लेटेस्ट अपडेट न्यूज मिस कर जाएंगे। तो आज के हाई की बात करें तीन सौ सैंतीस रुपए इसका आज का हाई है, लो की बात करें तीन सौ सत्ताईस रुपए पंद्रह पैसे इसका आज का लो। अगर बाउनिक हाई की बात करें सात सौ सत्रह रुपए पिचासी पैसे इसका बाउनिक हाई है, लो की बात करें दो सौ अड़सठ रुपए दस पैसे इसका बावन वीक लो है। अगर बात करें पांच दिन की तो सवा दो परसेंट के आसपास इसमें डाउनफॉल देखने को मिला। काफी प्रेशर है, इवन, अ, दोबारा से जो है सेंसेक्स पीक पे जा रहा है। आज भी करीब, अ, अस्सी हजार पॉइंट के आसपास जो है सेंसेक्स मार्केट में मौजूद था। इवन अपसाइड मूव जो कि हजार बारह सौ तेरह सौ पॉइंट जो है प्लस में ही सेंसेक्स बंद हुआ है। एंड अगर बात करें इवन शेयर्स की तो गाइस मिड कैप की बात करें या फिर स्मॉल कैप की बात करें, उस वहां पर जो है ज्यादा ग्रोथ देखने को नहीं मिली। एंड उसमें अगर EKI Energy की बात करें तो यहाँ पर भी ज्यादा, अ, ग्रोथ देखने को नहीं मिली। बट अगर बात करें एक महीने से जो है मार्केट काफी डंपिंग मोड में है, काफी नीचे, इवन मिड कैप और स्मॉल कैप की बात करें काफी डंपिंग मोड में था। बट अगर बात करें EKI Energy की तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सवा दो परसेंट का डाउनफॉल ही देखने को मिला है EKI Energy में। अगर बात करें इसके मैक्सिमम की तो मैक्सिमम जो करीब इकतीस सौ बत्तीस रुपए के आसपास का शेयर हुआ करता था और अभी एट प्रेजेंट आपको सवा तीन सौ रुपए के आसपास इसमें जो कि, अ, फ्लक्चुएशन देखने को मिल रहा है, आप मार्केट से ले सकते हैं। एंड अगर बात करें इसके एनालिसिस की तो सिर्फ बीएसई पे ही लिस्टेड है, इकतीस हजार के आसपास की इसमें आज वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। एंड अगर बात करें स्वॉट एनालिसिस की, छह स्ट्रेंथ है, आठ वीकनेस है, दो अपॉर्चुनिटीज है, दो थ्रेट है, फेस वैल्यू जो है दस रुपए है। एंड इसके अलावा अगर बात करें इसके सेंटीमेंट की, हंड्रेड परसेंट इसमें बाइंग का रिकमेंडेशन है जो कि कम्युनिटी सेंटीमेंट है। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर इसके रिजल्ट की तो क्वार्टरली रिजल्ट जो है जून क्वार्टर का रिजल्ट आ चुका है। डाउनफॉल है रेवेन्यू में, बट ये स्टैंड अलोन है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी ने तीन करोड़ का प्रॉफिट अर्न किया है अपने इकलौते अपने दम पे। ईपीएस की बात करें तो यहाँ पर भी सिचुएशन जो है काफी बेहतरीन है ईकेआई की, इवन ईपीएस की। कंसोलिडेशन में देखें तो यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो एक बेहतरीन उछाल देखने को मिला है कंसोलिडेशन में, करीब ढाई गुना के आसपास रेवेन्यू में। नेट प्रॉफिट की बात करें तो करीब तीन करोड़ के आसपास का प्रॉफिट अर्न किया है, यानी कि कंपनी प्रॉफिट में आ चुकी है। सबसे बड़ी और दिलचस्प न्यूज़ तो यही है EKI Energy में। इतने इतने स्ट्रगल के बाद जो है कंपनी ने एटलीस्ट फाइनेंशियल को धीरे धीरे जो है एक ट्रैक पे लेके आई है कंपनी। ईपीएस की सिचुएशन भी काफी हद तक जो है नेट प्रॉफिट वाली है। शेयर होल्डिंग की बात करें, प्रोमोटर की हल, हल्की सी होल्डिंग डिक्रीज हुई है। एफआईआई की बात करें तो होल्डिंग बिल्कुल स्टेबल है। डीआईआई की बात करें तो डीआईआई की होल्डिंग जीरो है। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक होल्डिंग यहाँ पर बिल्कुल स्टेबल है। एंड अगर बात करें अदर्स की तो अदर्स की होल्डिंग यहाँ पर इवन ऑफ कोर्स दोबारा से आई है जून क्वार्टर में पॉइंट जीरो वन परसेंट के साथ। एफआईआई की होल्डिंग यहाँ पर कोई चेंज नहीं है। पीस कंपनी की बात करें, ITC, Grasim, Reliance Industry Limited partially paid and SRF इसकी पीस कंपनियाँ मार्केट में मौजूद है। एंड अब बात करते हैं इसकी टोटल इक्विटी, तो गाइस पौने तीन करोड़ के आसपास की इक्विटी है। दो करोड़ दो लाख ग्यारह हजार सात इक्विटी जो है वो प्रमोटर प्रमोटर ग्रुप के पास, seventy three lakh seventeen thousand one hundred twelve जो है वो पब्लिक के पास है, जिसमें F I I, D I, other सब कुछ इसमें इंक्लूड है। करीब पैंसठ छियासठ हजार के आसपास इसमें number of share holders market में मौजूद हैं। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक में जो इवन बड़े इन्वेस्टर्स की बात करें तो ऐसा कोई बड़ा इन्वेस्टर्स यहाँ पर दिख नहीं रहा है। इवन अगर बात करें यहाँ पर इंडिविजुअल्स की तो काफी ज्यादा यहाँ पर जो कि इंडिविजुअल्स के पास ही इक्विटी मौजूद है। करीब जो है इक्विटी सिक्सटी सेवन लाख के आसपास की इक्विटी जो है वो इंडिविजुअल्स के पास है, जिसमें से सिक्सटी थ्री लाख जो है वो इवन दो लाख से नीचे की जिसके पास इक्विटी है वो है। <coughs> सॉरी। एंड अगर बात करें ऊपर दो लाख से ऊपर की इक्विटी की बात करें तो करीब तीन लाख के, तीन साढ़े तीन लाख के आसपास जो है नंबर ऑफ शेयर है। नाइन जो है इसमें दो लाख से ऊपर की इक्विटी लेके नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स बैठे हुए हैं मार्केट में। एंड अब बात करते हैं इसकी ब्रेकिंग अनाउंसमेंट की, तो बारह अगस्त को ये लेटर दिया है, clean cooking initiative at eighth CSR health impact awards twenty twenty four. तो गाइज ये ऑफ कोर्स काफी बेहतरीन Award मिला है। EK Energy Services Limited awarded for its clean cooking initiative at eighth CSR Health Impact Awards twenty twenty four. Under its uh, clean cooking initiative, EKI has distributed nearly two million approved cook stoves across India, several African nations. Improved cook stove initiatives uh, is all set to improve the lives of uh, the un- underserved communities with expansion plans in Southeast Asia and more African nation. तो गाइज यहाँ पर इस चीज को लेके यहाँ पर Award मिला है। एंड मिस्टर मनीष डबकारा जी ने जो स्टेटमेंट दिया है, the traditional cooking method not only contribute to serve respiratory illness but also intense intensify climate change due to greenhouse gas emissions owing to sheer scale of it. Our initiative is dedicated to replacing these inefficient and harmful stoves with advanced improved stove cook stoves that offer a cleaner, more efficient alternative. It is a part of our mission to have 100% smoke-free kitchens with easily adaptable clean cooking solution. तो गाइज यहाँ पर एक ऑफ कोर्स जो कि काफ़ी इफेक्टिव होगा जो कि क्लीन कुकिंग जो कि गै, गैस स्टोव यहाँ पर जो कि लॉन्च किया था एंड उसकी वजह से जो है काफ़ी इवन गैस स्टोव बिके भी है इवन एंड इसके अलावा जो है green house even climate change को लेके भी चीज़ें जो है काफ़ी इम्प्रूव इम्प्रूव हुई है। एंड इसके अलावा अगर बात करें mister Smart Sen Gupta vice president business development EKI energy services limited ने जो इवन एक ये स्टेटमेंट दिया है by reducing smoke emissions by 60 to 70 percent. Of course यार काफी इफेक्टिव चीजें जो है ये लॉन्च की हैं EKI Energy सर्विसेज ने। And reduction in emission, efficiency gains, recognition, of course recognition मिला है। एंड ऑफ कोर्स जो कि अगर क्लाइमेट चेंज को लेके तो गाइस का आगे आगे इवन मार्केट में डिमांड बढ़ने वाली है, क्योंकि जीरो एमिशन की बात करें तो गाइस उसके लिए हर तरह से जो कि चौकन्ना रहना पड़ेगा, हर तरह से एक प्रयास करना पड़ेगा। एंड ऑफ कोर्स जिसकी नींव जो है EKI Energy ने बढ़नी स्टार्ट कर दी है। एंड ऑफ कोर्स इसका जो ये इनिशिएटिव लिया गया है ये काफी इफेक्टिव साबित हो सकता है। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें कार्बन क्रेडिट की, ऑफ कोर्स जो कि आने वाले टाइम में काफी बड़ी और मोटी डिमांड होने वाली है, जिस तरीके का जो अभी टारगेट है उस टारगेट को अचीव करने के लिए। सो, उसके लिए काफ़ी सारी कंट्रीज भी जो है काफ़ी अच्छा खासा जो कि एक सहयोग कर रही है। अगर बात करें यूएस की बात करें, अफ्रीकन कंट्रीज की बात करें तो गाइज एक अच्छा खासा वहाँ से भी को एक इवन कॉपरेशन जो है EKI Energy को लेके, इवन अगर बात करें इसके कार्बन क्रेडिट को लेके काफ़ी कुछ चीज़ें वहाँ से भी निकल के आ रही है। अगर अकाउंटिंग प्रोसेस सही हो गया तो गाइज आने वाला टाइम एक बूमिंग टाइम जो है EKI Energy का हो सकता है। एक बेहतरीन आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट आपको मिल सकता है। एंड ये लेवल भी काफ़ी बेहतरीन लेवल है, मेरे हिसाब से ये लेवल नहीं छोड़ना चाहिए एंड एक अच्छा खासा प्रॉफिट आप कमा सकते हैं आने वाले टाइम में, जो कंडीशन है एट प्रेजेंट उसको देखते हुए। So thanks for watching the video. Please take care, please like, comment, share, subscribe. Thank you, take care.